नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना हुई उपैथि क्लिनिक केस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे चर्चा करेंगे फैटी लिवर के विशह में बहुत इंपॉर्टेंट विशह है हम आपको बता है हमारी क्लिनिकल प्रिक्टिस में 200 मरीज अगर हमारे क्लिनिक रोज आते हैं साथियों तो दो सों में से अगर मान लीते हैं अगर 50 लोग लेकर आते हैं तो पचास लोगों में से 45-47 लोगों के फैटी लेवर निकलता है तो यहां इतनी बड़ी समस्या है आप सुचें, 200 लोगों में से अगर 50 लोग अटरसाउंड करा के वो रिपोर्ट लेकर हमाया पास आ रहे हैं तो यहां इतनी बड़ी समस्या है और यहां समस्या इसलिए क्योंकि फैटी लिवर तो छोटा विशय लेकिन फैटी लिवर से जो आने दिकते होती हैं वहाँ बड़े विशय होता है तो आज हम बताएंगे सातिया आपको फैटी लिवर को ठीक करने की दस कारगर होमियोपथिक दमाएं और लिवर को ठीक रखने की भी यहां दस कारगर होमियोपथिक दमाएं सबसे पहले साथियों जान लेते हैं जो हम लोग इतनी चरचा सुनते हैं fatty liver, fatty liver या fatty liver होता क्या है साथियों इसको बेसिकली non-alcoholic fatty liver disease कहते हैं NAFLD non-alcoholic fatty liver disease उनके भी लिवर में excessive fat जमा होने लगता है यही fatty liver disease होता है नौर्मली 5% of the liver weight जो है नार्मल माना जाता है इसके उपर अगर आपके fat जमा हो रहा है तो वह ही माना जाता है कि excessive fat जमा हो रहा है नौर्मली ये जो NFLD की condition है non-alkalic fatty liver की condition है या बहुत दिकत नहीं देती है आप इसको खुद manage कर सकते हैं अपने परहिज एतियाद करके लेकिन वक्त के साथ ये non-alkalic strepto hepatitis में convert होती जिसको की NAS कहते हैं और NAS जो है ultimately आपको liver cirrhosis या scaring of liver tissue या liver failure की तरफ दे जाता है तो यहाँ पहला जो stage होता है fatty liver यहीं पर हम अपने को सही कर लें तो आगे liver की दिकते नहीं आएंगी और WHO कहता है कि physiological disease सबसे बड़ा आने वाले वक्त में liver failure ही है क्योंकि liver एक बहुत vital organ है और इसका खराब होना पुरे शरीर की खराब होना है 400 important functions liver के होते हैं जो बहुत important functions होते हैं जिसमें की glucosinolases, glycogenosis, glucosinolases, glycogenosis सब इसी में होते हैं शुगर का पूरा intake इसमें होता है, insulin का पूरा transfer इसमें होता है, energy का पूरा management liver में होता है तो यहाँ आपको ठीक रखना है और अपने fatty liver को भगाना है, हम आपको बताएंगे उसकी दसकार गर हो, neopatic दवाएंगे तो आपने जान लिया साथियों यहाँ होता क्या है fatty liver disease अब साथियों जान लेते हैं इसके symptoms के विशह में कि कैसे आप पैचाने कि आपके fatty liver हो रहा है एक simple तरीका तो है आप ultrasound करा लें और fatty liver आ जाएगा तो इसके 3 symptoms होते हैं, कला तो वह है कि आप ultrasound ना कराएं और बास समझ में आए तो इसके 3 important symptoms होते हैं साथियों पहला तो itself होता है enlarged liver, fatty liver में क्या होता है, liver बढ़ जाता है तो पहला symptom हो गया enlarged liver, दूसा symptom हो गया fatigue यानि कमजोरी आना और तीसा symptom हो गया आपके right side lower abdomen में ribs के नीचे pain होना अगर यहां symptom 3 आप में हैं तो आप समझ सकते हैं, हो सकता है आपके fatty liver हो आप इसको ultrasound कराके और अपनी बात को द्रण रूप से इस्थापित कर सकते हैं फिर साथियों आते हैं इसके causes के रूप में causes इसके आज तक अन्नोन है लेकिन इसके 4-5 बड़े प्रमुक कारण होते हैं जिसमें की पहला कारण है कि आपको jaundice हो गया हो तो आपका fatty liver हो जाता है दूसरा कारण या आप insulin resistant हो गए हो तो fatty liver हो जाता है pre-diabetic इस्थिति में या high blood pressure की इस्थिति में आप हो उस condition में fatty liver हो जाता है और आपका physiology ठीक ना हो यानि कि आप लिथार्जी हो तो fatty liver होने की पूरी संभाव ना है साथियों नंबर एक दवा जो homeopathy में fatty liver को ठीक करने की है और हम लोग अपने clinic पेस को बहुत successfully imply करके इसका magical result देखते हैं वह है चलिडोनियम मेजस आप चलिडोनियम का मदड इंचर ददस बून चार बार यदी ले लेते हैं तो आपका यह जो fatty liver है एक महीने के अंदर ठीक होने की पूरी संभाव ना है और चलिडोनियम सातियों ऐसी दवा है चाहे आपका non-alcoholic fatty liver disease हो यानि fatty liver हो चाहे इसकी अगली stage non-alcoholic stepto hepatitis हो यानि NAS हो या फिर इसकी तीसरी stage जो liver failure या liver cirrhosis या scaring of the tissue of the liver है वहाँ तीनों stage को ठीक करने में चलिडोनियम नंबर एक दवा है ऐसा हमने क्लिनिक पर देखा है मैं बड़ी भरोसा है तो अगर आपको liver की कोई भी दिक्कत हो साति हूँ जॉन्डिस से लेके कोई भी तो आप जो इलाज कर रहें करें और साथ में अगर आप चलिडोनियम मेजस का मदट इंचा ले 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 राइट शोल्डर के नीचे पेन हो रहा है आपको फैटी लिवर हो गया है तो चलिडोनियम मदट इंचर ददस बून दिन में चार बार इस ता बेस्ट ट्रग ऑफ चॉइस फोर यू फिर सातियों किस्टिती आती है कि जब आप चलते हैं तो चलते ही हां राइट साइड आ लिवर के तकलीफें वहां पुरी तरह खतम हो गया और आपका फैटी लिवर ठीक हो गया फिर सातियों किस्टिती आती है फैटी लिवर जिनको होता है उनकी आती हाइपर एसीडिटी और गैस उपर की तरफ बनना तो अगर यहां कंडिशन आप में है कि आपके हाइपर एस गैस बनने लगी और गैस उपर की तरफ आने लगी शाम के समय तकलीफें बढ़ गई चार बजे की आराउंट तो अगर यहां इस दिती आप में है कि आपके लोर एब्डॉमिन में बहुत गैस बन रही है और गैस उपर चड़ रही है और ब्लोटिंग है और आपके फैटी बंद हो गई शाम को बढ़ने वाली फैट पेट की तकलीफें भी खतम हो गई और आपका फैटी लिवर डिजीज भी ठीक हो गया फिर साथियों फैटी लिवर की बहुत अच्छी एक और दवा आती है कैसे स्थिती आती बड़ी कॉमन वहां यह है कि राइट साइट छूने से भी आपको दर्द हो रहा है ती ज्यादा सूजन हो गई आपको फैटी लिवर कारण जब आप रिस के नीचे टच करते हैं यहां पर राइट साइट तो आपको दर्द महसूस होता है अगर यहां कंडिशन है इसको ठीक करने की हुम्योपैथी बहुत कारकर दबाब मेजर मैरिनस दर्द सबून दिन में चार बार ले ले आप देखेंगे कि आपका जो टेंडर नेस है राइट साइड लोब में लिवर की वहां पूरी तरह खतम हो गई और जो आपके पेशाब में अगर सेडिमेंट सारें टार कलर्द हो रही वहां भी आपकी पीली बहुत इससे को को देखेंगे वहां भी क्लियर हो गई है तो काड्ल बहुत अची दवाय शाथि अगर राइट साइड आपके जिब्स के नीचे लिवर एरिया में पेन हो रहा है एक common esthity आती है साथियों कि जब आपके यहां liver में pain हो रहा है, right side आपके liver में pain हो रहा है, और जब आप बाई करवट लेटते हैं, तो आपके pain बरता है, अगर यहां esthity आप में साथियों कि आपके right side pain हो रहा है, लेकिन अगर आप बाई करवट ले लेते हैं, left side, तो आपके पेन बढ़ जाता है तो उसको ठीक करने की भी होमियोपेटियम बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है पटेलिया आप पटेलिया टी यहां दवा 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले लें आप देखेंगे कि आपका यहां राइट साइड जो फैटी लिवर के क पॉर्टेंट दवा आती है नॉन एलकोलिक फैटी लिवर डिजीज की कि जब आप बहुत जादा दारू पीने के आपके आदत रही हो या हो और आपके फैटी लिवर हो रहा हो पेट आपका हमेशा खराब रहता हो एक बार में मोशन खुलके ना होता हो जीने में जलन मृटकार कर दवा है और बहुत कॉमन दवा है और दवा का नाम है नकस्वोमिका आपको मिका 30 बार इन मियुक दिन उसमी देशन सकती है जब आपकोас आपके सीने में जलन काफी होती हो आपको एक बार में मोशन ना होता हो लगता है कुछ रह गया हमेशा स्टूल के अर्ज बना रहता हो यहां दबा आपके नॉन अलकोलिक फैटी लिवर डिजीज यानि फैटी लिवर डिजीज को पुरी तरह खतम कर देगी जो अलकोहल के कारण आपके लिवर को नुकसान पहुचा है वहाँ भी ठीक कर देगी बस सर्त है अब आगे से अलकोहल अगर पहले लिया हो लेकिन अब लीचेगा फिर एक सिती आती है साथियों की फैटी लिवर डिजीज है और आपने कुछ भी खाया खाना मूं में आने लगा अगर यहां कंडिशने साथियों तो इस सिती को ठीक करने की होमियों पैथी में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है फॉस्फोरस आप फॉस फैटी लिवर होने के कारण यहां ठीक हो गई फॉस्फोरस के मरीज को नॉर्मली ठंडी चीजें खाना जादा पसंद होता है शाम को तकलीफें उसकी बढ़ती है और उसको पूरे शरीर में एक जलन ऐसी महसूस होती है अगर यहां सिम्टम है तो समझ दीजे फॉस्फोरस आपके लिए सबसे मुफीद दवा है कारण दवा है सबसे सठीक दवा है आफ़स्वरस वानियम के तीन खुराग पंच परशनेट के फासले पर वीकली लेके अपने फैटी लिवर डिजीज को ठीक कर सकते हैं फिर एक इस्थिति आती है साती हो कि आपको को कार्डियक बोल रहा हो दिल की बिमारी नहीं हो कि अटील की मिल एक दो तकलीक तो जो है उस्थित्ति को हम आपकी में ठीक करने की बहुत कारगर दवा है डिजीटेलिस पर पूरिया डिजीटेलिस पर पूरिया थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार आप ले लें आप देखेंगे कि आपका जो काडियाक डिजीज हैं मतलब जैसे कि धरकन हो गई घबड़ाहाट हो गई, पैल्पिटेशन हो गया थ्रॉबिंग हो गई, उन सब में भी अराम मिल गया और आपके फैटी लिवर भी ठीक होने लगा फिर साती हों कि स्थिती आती है कि आपके फैटी लिवर हो रहा है और आपको कुछ भी खाने की इच्छा नहीं हो रही है एपिटाइट जीरो हो गई है तो अगर यह स्थिती हो कि एपिटाइट का आर्च जीरो हो गई हो खाने को कुछ भी मनना कर रहा हो और आपके फैटी लिवर हो तो उसे स्थिती को ठीक करने की हुमियोपाथी है बहुत कारण दवा है बॉल्डो आप बर्डो 30 दो दो पून दिन में तीन बाल ले ले आप देखेंगे कि आपकी भूग भी बढ़ गई आपका फैटी लिवर भी ठीक होने लगा और आपका जो लिवर एरिया में पेन है वहाँ भी खत्म हो गया फिर साथियों एक दिक्कत आती है समस्या आती कि बहुत छोटे बच्चों में फैटी लिवर हो गया तो अगर इंफैंट्स तक में दूद पीते बच्चों में पैदा हुए बच्चों में अगर फैटी लिवर हो रहा है तो उसको ठीक कर दो कि हुम्योपैटी को भी दे सकते हैं जो की फैटी लिवर से ग्रसित हैं और जिनको बार-बार री करें जॉन्डिस हो रहा है तो मारिका सेरीफेरा ऐसे लोगों को ठीक करके आपको जीवन को सरल और सुगम बनाने में मदद करेगी एक स्थिती आती है साथियों कि आपके लिवर बहुत जादा बढ़के ग्रॉसली अनलार्ज हो गया और आपके गाउट है साथ में तो अगर यहाँ स्थिती हो कि आपके गाउट की कंडिशन होने लगी हो यानि कि छोटे जोड़ों में दर्द मुठी में बंद होने में दिक् ले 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 आप देखेंगे कि आपका जो बहुत ज्यादा बढ़ा लिवर है यहां समानी की ओर आने लगा नार्मल की ओर आने लगा फिर साथ यह कंडिशन नॉर्मली फैटी लिवर उन लोगों में ज्यादा देखा जाता है जो मोटे हो थुल्थुलों थोड़ा उबीज हों आप कलकेरिया कार वान हेम की तीन खुराग पंच-पंच मिट के फासले पर उसे सिती में ले सकते हैं खास तोर पर यह है महिलाओं के लिए भी बहुत कारगर है कलकेरिया कार जबा इसको आप ले सकते हैं कि अगर आपके सर से परसीना बहुत आता हो आपको ठंडी हवा से यह लर्जी हो शाम को आपकी तकलीफें बढ़ती हो अंडा खाना आपको एक खाना बहुत पसंद हो आपका जो नेचर है सरीर का वह ओबीज हो फियर फैट एंड फ्लैबी हो थुलतुल हो तो कलकेरिया कार इस ड्रग ऑफ दा चॉइस यहां आपके फैटी लिवर को ठीक कर करके आपको पूर तरह स्वस्थ कर देगी और जो आपके राइट साइड डिप्स के नीचे भारी पन होता है यहां पुरी तरह खत्म हो जाएगा फिर साथ यह स्थिती आती कि आपका लिवर भी फैटी है और आपकी स्प्लीन भी बढ़ी है तो अगर यह दोनों चीजें सा आप फेरम आसनिकम 30 दो दो भून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपका लिवर और इस्प्लीन दोनों ही अपने कुद्रत के बनाए निजाम पे यानि कि सामान की ओर आने लगे एक स्थिती आती साथियों देखा गया आम तोर पे जब फैटी लिवर होता है आपके तो साथ में पूरे सरीर में खुझली भी होने लगती है अगर आपको इसकीन प्रॉब्लम के साथ फैटी लिवर है जिसमें की इचिंग एक में सिंटम है तो उससे सिती को ठीक करने की होमोपैती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है डॉली कॉस आप डॉल का सिंटम हो गया इचिंग विदाउट इरप्शन इरप्शन कोई नहीं है लेकिन लिवर की दिकत के कारण आपके पूरे शरीर में खुझली हो रही है उस स्थिती में डॉली कॉस बहुत अच्छी दवा है यहां लेकि आप लापरात कर सकते हैं फिर साथियों कि स्थिती आ नाम है पोडोफाइलम थाटी दो दो पूर्ण दिद में तीन बर उस कंडिशन में दे सकते हैं जब आपको बार बार डाईरिया हो रहा हो आपका फैटी लिवर डिजीज हो और आपको बहुत विक्नेस आने लगी हो तो पोडोफाइलम को चैता है इसकी जो ब्रेड लाइन जिसमें excessive nature है discharges का, तो podophyllum is the drug of the choice, यह दवा आपको ठीक करके fatty liver की समर्षा से निकालके आपके जीवन को सुगम बनाएगी एक सिति आती है सातियों fatty liver disease में कि बहुत जाद आपको उकाई उल्टी हो रही है liver बढ़ गया और आपको बहुत बहुत उल्टी हो रही है अगर याज सिति आपके हो कि बहुत उल्टी हो भारी पन आपको बनाए और आपके fatty liver है तो उसको ठीक करने की हुमियोपैथी में दो खारगर दबाए हैं पहली दबाए सातियों इपिका और दूस्ती दबाए रिटैनिया आप इपिका 30 दो दो बून दिन में 3 बार और रिटैनिया 30 दो दो बून दिन में 3 बार ले सकते हैं आपकी belching और reaching दोनों चीजें खतम हो जाएंगे आपको डकार नहीं आएगी आपको काई नहीं आएगी और आपका fatty liver भी ठीक होने लगेगा एक सिती आती है सातियों जब आपको fatty liver हो गया और साथ में आपके liver के region में इतना pain हो रहा है कि या pain आपके right shoulder तक भी जा रहा है और right hip region में भी जा रहा है और आपको bloody stool हो रहा है तो अगर यह आपको मतलब थोड़े से भारी symptom से इस समझते है तो उसको ठीक करने की होमियोपैथी में दवा है और आपके fatty liver को ठीक करने की होमियोपैथी में दवा है और दवा का नाम है वाइपेरा आप वाइपेरा 32 दो गून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपका जो pain हो रहा है जो कि right side यहां wrist के नीचे से right number region से आपके shoulder और hip तक जा रहा है और bloody stool हो रहा है तो इन तीनों symptoms में जो है यहाँ वाइपेरा आपको आराम देगी दवा और आपके जीवन को बहतरी के बूर ले जाएगी यहाँ साथियों कुछ दवाईती fatty liver के विशे में जो कि हम अपने क्लिनिक पर देखते हैं कि अगर 50 लोगों का ultrasound होता है तो 50 में 45-46 के fatty liver आता है शायद हमारे B.I. हमारा ultrasound होगा तो तो यहाँ दवाई हैं साथियों जो आपके fatty liver को ठीक कर सकती है और इसके बाद होने वाले जो hepatitis है और liver cirrhosis है उस इस्तिती को यहीं पर रोग के आपको सामान कर सकती है अगर साथियों आपके मन में कोई query उठ रही हो तो आप हमारे notification panel में अपने question को लिख सकते हैं या हमारे WhatsApp नंबर 94-15-786-3803 पर अपनी query को WhatsApp कर सकते हैं आपको संतोच जनक जवाब देने का प्रियास किया जाएगा एक बात और साथियों कोई भी दबा हो पिना कुसल्ची के सकते पूछे मत लीजेगा यह हमेशे हम कह देते हैं क्योंकि यह आवशक बात है अगर साथियों आपको यह बहुती सामान समस्या से निपटने की सामान रूप से भाषा में बताए गए होमियोपैथी की दबाएं आपको सुन के अच्छा मैसूस हूआ तो इस वीडियो को लाइक करिएगा वीडियो को शेर करिएगा अपने चैनल को सब्स्राइब करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन को क्लिक करके हमारे नए वीडियो सबसे पहले पाते रहिएगा आपका सातियों हमारा साथ देने के लिए साथ रहने के लिए साथ चलते रहने के लिए बहुत बहुत आभार धन्यवाद साथ चलते रहने के लिए बहुत शयोओका क्लिक लिए प्रभष्छ लिए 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 हमारे लिए झाल झाल